हेलो, नमस्ते, आदाब। मेरा नाम है हर्षिता और आप देख रहे हैं The Cinema Show. आज की खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि हमारे नए यूट्यूब चैनल यानी Lallantop सिनेमा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। वहां आपको मिलेगी सिनेमा की दुनिया की तमाम जरूरी खबरें, reviews, interviews, movie recommendations. Lallantop cinema के YouTube, Facebook, Twitter, Insta link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो करें। चलिए अब शुरू करते हैं। वार्नर ब्रदर्स की Film The Batman का नया ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें कैट वुमेन की रिलेशनशिप को दिखाया गया है। करीब तीन मिनट के इस ट्रेलर में रॉबर्ट पैटिंसन खूब एक्शन करते हुए दिख रहे हैं। The Batman 4 मार्च 2022 को थिएटर्स में उतरेगी। Zoya Akhtar ने बताया है कि Priyanka Chopra के कहने पर Alia Bhatt और कटरीना कैफ ने Film जीले जरा में काम करने के लिए हामी भरी थी। जोया ने इंटरव्यू में बताया कि इस Film के सभी एक्टर्स एक दूसरे के साथ काम करना चाहते थे। फरहान अख्तर के डायरेक्शन में बनने वाली ये मूवी साल 2022 से फ्लोर पर आ जाएगी। मलयालम सिनेमा के दिग्गज Mohanlal ने अपनी अपकमिंग Film Barroz का टीजर रिलीज कर दिया है। ये एक फैंटेसी एडवेंचर ड्रामा है और इसे डायरेक्ट भी उन्होंने ही किया है। एक मिनट दस सेकंड के इस टीजर में Mohanlal खुद को डायरेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। ये Film थ्री डी फॉर्मेट में रिलीज होगी। इरफान खान की Film Murder at Teesri Manzil 302 आने वाली है। ये Film लंबे समय से डिले हो रही थी। अब फाइनली इसे 31 दिसंबर को ZEE5 पर प्रीमियर किया जाएगा। Varun Dhawan और बदलापुर वाले डायरेक्टर Sriram Raghavan Film Ekkis में साथ काम करने वाले थे, लेकिन अब रिपोर्ट्स हैं कि फिलहाल प्रोजेक्ट ठंडे बस्ते में चला गया है। कोरोना और ओमिक्रॉन के बढ़ते केसेस को देखते हुए Film पर फिलहाल काम रोक दिया गया है। शेफाली शाह और कीर्ति कुल्हारी की सीरीज ह्यूमन का ट्रेलर आज रिलीज हो गया है। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर आने वाली इस सीरीज की कहानी दवाइयों के ह्यूमन ट्रायल्स की है। ये सीरीज 14 जनवरी से देखी जा सकेगी। कल यानी 27 दिसंबर को Salman Khan का बर्थडे था। इस मौके पर उन्होंने फार्म हाउस पर पार्टी दी थी। इस पार्टी से उनका और जेनेलिया का एक डांस वीडियो वायरल हो रहा है। जेनेलिया ने इसे अपने इंस्टा अकाउंट पर भी शेयर किया है। Priyanka Chopra जल्द ही रूसो ब्रदर्स के शो सिटाडेल में नजर आने वाली है। उन्होंने बताया है कि सिटाडेल भले ही TV शो है, मगर ये बहुत हाई स्केल पर बना है। इसमें तगड़े एक्शंस के साथ ड्रामा भी है। यही कारण था कि प्रियंका ने इस प्रोजेक्ट को हाँ कहा था। Canadian film maker John Mark Valley का निधन हो गया है। वे एचबीओ की जबरदस्त critically acclaimed series Big Little Lies के डायरेक्टर थे। 2013 में आई उनकी Film डलास बायर्स क्लब को तीन ऑस्कर मिले थे। वर्ल्ड सिनेमा के फैंस उन्हें ट्रिब्यूट दे रहे हैं। तेलुगु सुपरस्टार Mahesh Babu डायरेक्टर त्रिविक्रम श्रीनिवास के साथ अगली फिल्म पर काम शुरू कर सकते हैं। बीते दिनों श्रीनिवास की लिखी फिल्म भीमला नायक की टीम Mahesh Babu से मिलने दुबई पहुंची थी। बताया जाता है कि यहां उन्होंने इस अपकमिंग प्रोजेक्ट को लेकर बात भी की थी। रणवीर सिंह की 83 कुछ दिनों पहले ही रिलीज हुई है, मगर खबर है कि इंडिया में कई जगहों पर थिएटर ओनर्स इस फिल्म को रिप्लेस करके Pushpa और Spider Man No Way Home लगा रहे हैं। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक ये दोनों ही फिल्में रणवीर की 83 से ज्यादा अच्छा बिजनेस कर रही हैं। कई थिएटर मालिकों को 83 फिल्म लगाने से काफी नुकसान हुआ है, इसलिए उन्होंने इसे रिप्लेस कर दिया। बीते दिनों Shehnaaz Gill का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इस फंक्शन में शहनाज दोस्तों के साथ डांस करती हुई दिख रही हैं। इसी को लेकर Bigg Boss के एक्स कंटेस्टेंट Asim Riaz ने एक ट्वीट किया और अब उन्हें बुरा भला कहा जा रहा है। दरअसल असीम ने इशारों इशारों में शहनाज पर तंज कसा और लिखा, अभी मैंने डांसिंग क्लिप्स देखी, सच में लोग अपने चाहने वालों को खोकर इतनी जल्दी उबर जाते हैं, क्या बात। असीम के इस ट्वीट पर लोग भड़के हुए हैं। कुछ लोग उन्हें चुप रहने की सलाह दे रहे हैं तो कुछ कह रहे हैं कि उन्हें पार्टी में बुलाया जाता तो क्या वो रोते। ट्विटर पर आज सुबह से ही शेम ऑन Asim Riaz भी ट्रेंड कर रहा है। वीरे दी वेडिंग के प्रोड्यूसर Nikhil Dwivedi Rajesh Khanna पर बायोपिक बनाने जा रहे हैं, जिसे डायरेक्ट करेंगी फराह खान। ये कहानी गौतम चिंतामणि की best selling book Dark Star the loneliness of being Rajesh Khanna पर आधारित होगी। Sara Ali Khan recently film Atrangi Re में दिखाई दी थी, जिसे मिला जुला रिस्पॉन्स मिला। सारा ने बताया कि इस फिल्म को देखने के बाद Saif Ali Khan और अमृता दोनों इमोशनल हो गए थे। वहीं उनके भाई इब्राहिम अली खान ने भी फिल्म देखकर फीलिंग प्राउड वाला रिएक्शन दिया था। नसीरुद्दीन शाह जल्द ही ZEE5 की सीरीज कौन बनेगी शिखरवटी में दिखाई देने वाले हैं। रिसेंटली एक इंटरव्यू में जब उनसे ओटीटी पर काम करने के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें फिल्मों से ज्यादा अच्छा और इंटरेस्टिंग रोल ओटीटी पर ऑफर हो रहा है। Shehnaaz Gill के पिता Santokh Singh ने हाल ही में बीजेपी ज्वाइन की है। बीते दिनों उन पर दो बाइक वालों ने फायरिंग की। घटना Amritsar के जंडियाला गुरु इलाके की बताई जा रही है। पुलिस फिलहाल जांच कर रही है। Santokh Singh इस घटना में बाल बाल बच गए। पेटा ने साल 2021 के पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड Alia Bhatt को दिया है। पेटा इंडिया ने बताया कि Alia Bhatt लगातार एनिमल फ्रेंडली फैशन इंडस्ट्री के सपोर्ट में काम कर रही हैं, इसलिए उन्हें इस बार यह अवार्ड दिया गया है। सीनियर एक्टर Mushtaq Merchant का 27 दिसंबर को मुंबई के एक अस्पताल में निधन हो गया। वे सड़सठ साल के थे। उन्होंने सीता और गीता और सागर जैसी कई हिंदी फिल्मों में काम किया था। शोले में भी उनको एक रोल मिला था जिसे एडिट में काट दिया गया था क्योंकि फिल्म लंबी हो रही थी। ये थी आज की बड़ी फिल्मी खबरें। मिलेंगे कल, तब तक के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल Lallantop सिनेमा को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। शुक्रिया।